हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Maths se dosti में। आज का हमारा सेशन होने जा रहा है percentage पे। तो दोस्तों आज हम लोग percentage से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो आज दोस्तों हम लोग परीक्षा से जो रिलेटेड क्वेश्चन होता है, जो percentage चैप्टर में, उसका एक अभिन्न अंग है, उस टाइप को दोस्तों आज हम लोग हल करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा इस प्रकार है, एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस परसेंट अंक लाने होते हैं। एक अभ्यर्थी को चालीस अंक मिले तथा वह तीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। परीक्षा के अधिकतम अंक कितने हैं, ये हमें निकालना है। दोस्तों जब भी इस तरह का प्रश्न दिखे बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। क्या करना होगा दोस्तों, तो एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कितना चाहिए, पैंतीस परसेंट अंक चाहिए। तो पैंतीस परसेंट लिख दीजिए, थर्टी फाइव परसेंट। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि एक अभ्यर्थी को चालीस अंक मिलते हैं तथा वह तीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो पैंतीस परसेंट क्या है, ये हमारा पासिंग मार्क्स है। तो पासिंग मार्क्स पैंतीस परसेंट है, ये बराबर है किसके, तो एक अभ्यर्थी को चालीस अंक मिलते हैं, चालीस अंक, और वो तीस अंकों से फेल हो जाता है दोस्तों। तो पैंतीस परसेंट कब होगा, जब वो पास होगा, लेकिन तीस अंकों से फेल होता है। यानी अगर चालीस अंक लाता है, अगर तीस जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, पास हो जाएगा। यानी चालीस प्लस तीस सत्तर, यानी पैंतीस परसेंट बराबर दोस्तों क्या इतना हो जाएगा हमारा, सत्तर हो जाएगा, सेवेंटी। हमें क्या निकालना है, परीक्षा का अधिकतम अंक यानी फुल मार्क्स। तो सौ परसेंट क्या होगा दोस्तों, कोई परीक्षा हमेशा सौ परसेंट होता है। तो सत्तर बटा पैंतीस गुना में सौ, तो पैंतीस सत्तर कटा दो बार में, यानी परीक्षा है दोस्तों दो सौ मार्क्स का, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा। तो उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन समझ में आ गया हो कैसे सॉल्व करना है। तो आइए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों हम लोग अब क्वेश्चन नंबर टू करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, किसी परीक्षा के लिए उत्तीर्णांक चालीस परसेंट है, यानी चालीस परसेंट में क्या होता है दोस्तों, वो पास हो जाता है। एक विद्यार्थी ने एक सौ पचासी अंक अंक प्राप्त किए तथा वह पंद्रह अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। परीक्षा में अधिकतम अंक कितना है यह हमें निकालना है। चालीस परसेंट लाता तो पास होता, तो चालीस परसेंट लिखिए, चालीस परसेंट बराबर उसको कितना अंक मिला, तो एक सौ पचासी अंक मिला। और कितना अंकों से फेल हो गया, तो पंद्रह अंकों से फेल हो गया। अगर पंद्रह अंक और मिल जाता दोस्तों तो उसको चालीस परसेंट आ जाता, यानी चालीस परसेंट पास हो जाता। तो चालीस परसेंट बराबर कितना हो गया हमारा, एक दो सौ हो गया, एक सौ पचासी प्लस पंद्रह दो सौ। हमें क्या निकालना है, परीक्षा के अधिकतम अंक, अधिकतम अंक मतलब सौ परसेंट। तो दो सौ बटा चालीस गुने हंड्रेड, दो सौ बटा चालीस गुना हंड्रेड, यानी कितना आएगा हमारा, पाँच सौ मार्क्स आएगा। यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हुआ। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर टू भी समझ में आ गया हो कैसे सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों हम लोग अब क्वेश्चन नंबर थर्ड करने जा रहे हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड इस प्रकार है, एक परीक्षार्थी तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके पाँच अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है तथा एक अन्य विद्यार्थी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करके आवश्यक न्यूनतम अंकों से दस अंक अधिक प्राप्त करता है। उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितना ये हमें निकालना है, यानी पासिंग मार्क्स निकालना है आपको। तो क्या करना होगा, तीस परसेंट अंक लाता है तो वो क्या होता है दोस्तों, पाँच अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो प्लस पाँच कर दीजिए, अगर बराबर कर दीजिए। चालीस परसेंट अंक लाता है तो न्यूनतम अंक से दस अंक अधिक प्राप्त करता है। तो दोस्तों ये तीस परसेंट प्लस पाँच, ये क्या है हमारा पासिंग मार्क्स है। पासिंग मार्क्स बराबर पासिंग मार्क्स, तो चालीस परसेंट आता है तो दस अंक अधिक प्राप्त करता है। अगर माइनस टेन कर दें, दोनों अंक क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। बस इतना ही आपको करना है। तीस परसेंट प्लस पाँच बराबर चालीस परसेंट माइनस दस, ये पासिंग मार्क्स हो गया, ये भी क्या हो गया, पासिंग मार्क्स हो गया। अब सॉल्व करके हमको लाना है आंसर, तो कितना हो जाएगा हमारा तीस परसेंट और चालीस परसेंट, यानी दस परसेंट डिफरेंस हो गया। और ये कितना हो गया दोस्तों, पंद्रह, यानी दस परसेंट बराबर पंद्रह हो गया। तो पासिंग मार्क्स निकालना है, या तो तीस परसेंट प्लस पाँच निकालें या चालीस परसेंट माइनस दस निकालें। तो अगर तीस परसेंट निकालते हैं तो तीस परसेंट कितना हो जाएगा हमारा, दस परसेंट बराबर पंद्रह हो गया, तीस परसेंट बराबर गुना तीन कर देंगे, गुना तीन कर देंगे तो पैंतालीस हो जाएगा हमारा। तो पासिंग मार्क्स कितना हो जाएगा हमारा, पासिंग मार्क्स तीस परसेंट प्लस पाँच, तीस परसेंट का वैल्यू कितना आ गया, पैंतालीस आ गया। तो पैंतालीस प्लस पाँच यानी पचास नंबर हमारा क्या हो गया, पासिंग मार्क्स हो गया। यानी कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर थर्ड भी समझ में आ गया होगा कैसे इसको सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर करने जा रहे हैं। क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, एक परीक्षार्थी ने तीस परसेंट अंक प्राप्त किए तथा वह एक सौ आठ अंकों से अनुत्तीर्ण रहा। दूसरे परीक्षार्थी ने बावन परसेंट अंक प्राप्त किए जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से चौबीस अधिक हैं। उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम कितने प्रतिशत अंक चाहिए, यानी पासिंग मार्क्स यहाँ भी बोल रहा है क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरह करेंगे, तीस परसेंट अंक प्राप्त किए तो कितना अंकों से फेल हो गया दोस्तों, एक सौ आठ। अगर एक सौ आठ नंबर जोड़ दिया जाए तो वो क्या होता, पास हो जाता। तो पासिंग मार्क्स हो गया तीस परसेंट प्लस एक सौ आठ बराबर में दूसरे परीक्षार्थी ने बावन बावन परसेंट अंक प्राप्त किए और उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से चौबीस अधिक है, तो बावन परसेंट अंक प्राप्त किया लेकिन कितना है, पासिंग मार्क्स चौबीस अधिक है। तो अगर माइनस चौबीस कर देंगे तो ये भी पासिंग मार्क्स हो जाएगा। दोनों पासिंग मार्क्स क्या है दोस्तों, बराबर है। तो अब सॉल्व करते हैं, ये तीस परसेंट है, ये बावन परसेंट, डिफरेंस कितना होगा हमारा बाईस परसेंट का, बाईस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ आठ है, चौबीस ऐड हो जाएगा, तो एक सौ आठ में चौबीस ऐड होगा तो कितना हो जाएगा हमारा, एक सौ बत्तीस हो गया। तो एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा हमारा, छः, ठीक है, क्योंकि बाईस छः कितना होता है, एक सौ बत्तीस होता है।
तो हमें तीस परसेंट प्लस एक सौ आठ पासिंग मार्क्स निकालना है या बावन परसेंट माइनस चौबीस निकाल देंगे। जो भी निकालेंगे दोनों क्या होगा, एक होगा। तो निकालते हैं तीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, एक परसेंट बराबर छः, तो तीस परसेंट बराबर कितना होगा, छः गुना तीस यानी एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हो गया। तो पासिंग मार्क्स कितना होगा दोस्तों, एक सौ अस्सी प्लस में एक सौ आठ, तो कितना हो जाएगा, आठ आठ दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी। अगर दोस्तों हम लोगों को यहाँ percentage में दिया है तो क्या करेंगे दोस्तों, एक परसेंट बराबर छः है तो एक सौ आठ बनाने के लिए कितना से मल्टीप्लाई करना होगा, तो देखिए अठारह से दोस्तों, अठारह से कितना होता है, अठारह नब्बे, अठारह से अठारह से, तो इधर भी अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी अठारह परसेंट बराबर कितना होता है दोस्तों, एक सौ आठ होता है, ठीक है। तो तीस परसेंट यहाँ पे था, एक सौ आठ कितना हो गया, तो ये हो गया हमारा अठारह परसेंट। तो तीस प्लस प्लस अठारह परसेंट कितना होगा, फोर्टी एट परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हुआ, ठीक है। क्योंकि सब percentage में था तो मैंने क्या किया, बाईस परसेंट बराबर एक सौ बत्तीस हो गया, एक परसेंट बराबर छः आ गया था। अब जो नंबर एक सौ आठ है उसको हम percentage में कैलकुलेट कर दिए, तो एक परसेंट बराबर छः है तो एक सौ आठ को छः से अगर डिवाइड करेंगे तो अठारह से करेंगे, यानी इंटू अठारह इंटू अठारह, तो अठारह परसेंट बराबर कितना हो गया, एक सौ आठ हो गया। तो तीस परसेंट प्लस अठारह परसेंट कितना हो जाएगा, फोर्टी एट परसेंट। ये हमारा क्या है, पासिंग मार्क्स है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर भी समझ में आ गया होगा कैसे सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा इस प्रकार है, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए चालीस परसेंट अंक लेने थे, उसने एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए तथा कुल बाईस अंकों से अनुत्तीर्ण घोषित किया गया। कुल पूर्णांक कितने थे हमें निकालना है, फुल मार्क्स निकालना है। तो चालीस परसेंट लाया, ठीक है, उसने एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए तथा बाईस अंकों से अनुत्तीर्ण घोषित हो गया, ठीक है, यानी चालीस परसेंट अंक लाया और बाईस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, ठीक है। और उसने कितना अंक लाया, उसने एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए। तो चालीस परसेंट बराबर कितना अंक लाया, एक सौ अठहत्तर अंक लाया और बाईस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। अगर बाईस अंक और लाता तो पास होता। देखिए क्या लिखा हुआ है, कितना अंक चाहिए, चालीस परसेंट अंक चाहिए पास होने के लिए। तो चालीस परसेंट बराबर एक सौ अठहत्तर प्लस में बाईस, क्यों, क्योंकि एक सौ अठहत्तर नंबर लाया लेकिन बाईस नंबर नहीं ला पाया तो फेल हो गया। अगर बाईस नंबर लाता तो चालीस परसेंट उसको आ जाता और पास हो जाता वो। तो चालीस परसेंट का वैल्यू कितना हो गया हमारा, एक सौ अठहत्तर प्लस बाईस यानी आठ दो दस और कितना हो जाएगा, सात दो नौ दस, दो सौ, ठीक है। तो चालीस परसेंट बराबर दो सौ, तो एक परसेंट बराबर कितना होगा, पाँच हो गया। हमें क्या निकालना है, पूर्णांक, फुल मार्क्स। फुल मार्क्स क्या होता है, तो हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, एक परसेंट बराबर पाँच हो गया, तो हंड्रेड परसेंट बराबर पाँच सौ, यानी कौन सा ऑप्शन है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर है। तो, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव समझ में आ गया होगा, ऐसा उम्मीद करते हैं। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स करने जा रहे हैं, बहुत ही दोस्तों आसान है। तो एक बार समझते हैं हम लोग क्वेश्चन क्या बोल रहा है। एक परीक्षा में कमल ने सत्तर परसेंट अंक प्राप्त किए, उसे चार विषयों में से तीन विषयों में क्रमशः इक्यासी परसेंट, छियासठ परसेंट तथा इकसठ परसेंट अंक मिले। चौथे विषय में उसे कितने अंक मिले हमें निकालना है। दोस्तों एक तरह का एक एवरेज है, क्या है, हमें टोटल कितना नंबर एवरेज मांगना है दोस्तों, सत्तर परसेंट है, सत्तर परसेंट है, यानी ओवरऑल कितना है, सत्तर परसेंट है। और पहला विषय में कितना, इक्यासी, दूसरा विषय में छियासठ, तीसरा विषय में इकसठ और चौथा विषय में पता नहीं है। और ओवरऑल कितना है दोस्तों, सत्तर परसेंट आया, सब percentage में है। तो बटा हम अगर चार से डिवाइड कर दे दोस्तों तो बहुत ही आसान तरीके से हमारा आ जाएगा एक्स का वैल्यू। और एक्स क्या है दोस्तों, percentage में आया, क्योंकि सब percentage में है, ठीक है। तो करके देखते हैं, सत्तर गुने चार कितना होगा, दो सौ अस्सी हो गया, बराबर इस तीनों को जोड़ते हैं तो कितना होगा हमारा, छः एक सात एक आठ हो गया, छः छः बारह, बारह आठ बीस, तो कितना आ गया दोस्तों, दो सौ आठ हो गया, और प्लस एक्स, ठीक है, तो दो सौ आठ हो गया, दो सौ अस्सी बराबर दो सौ आठ प्लस एक्स, एक्स का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों, तो दो सौ अस्सी में से दो सौ आठ घटा देंगे यानी बहत्तर आएगा। एक्स का वैल्यू कितना है, बहत्तर, यानी बहत्तर परसेंट हमारा क्या होगा दोस्तों, आंसर हो गया। तो कैसे समझना है दोस्तों, सत्तर परसेंट क्या है, तो सत्तर परसेंट दोस्तों एवरेज है, चार अंक है, चारों को जोड़ के बटा चार कर दिए, चार विषय है, चारों विषय को जोड़ के बटा चार कर दिए, तो हमारा एवरेज जो percentage है वो आ गया सत्तर परसेंट। तो इसका ही दोस्तों बेसिक था हमारे इस क्वेश्चन के पीछे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आ गया और कैसे इसको सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा इस प्रकार है, एक परीक्षा में लड़कियों तथा लड़कों के लिए उत्तीर्ण प्रतिशत क्रमशः पैंतीस परसेंट तथा चालीस परसेंट है, यानी लड़की पैंतीस परसेंट उत्तीर्ण हुई है, पास हुई है, और लड़का चालीस परसेंट पास हुआ है। एक लड़के ने चार सौ तिरासी अंक प्राप्त किए तथा वह एक सौ ग्यारह सॉरी एक सौ सत्रह अंकों से अनुत्तीर्ण रहा। लड़कियों के लिए न्यूनतम उत्तीर्ण अंक कितने ये हमें निकालना है। तो लड़कियां पैंतीस परसेंट पास है, लड़कियों के लिए पैंतीस परसेंट आवश्यकता है पास होने के लिए, और लड़कों के लिए चालीस परसेंट लाना आवश्यक है। एक लड़के ने चार सौ तिरासी अंक प्राप्त किए तथा वो एक सौ सत्रह अंकों से अनुत्तीर्ण हुआ, ठीक है। तो अगर दोस्तों चार सौ तिरासी चार सौ तिरासी अंक लाया लड़का और एक सौ सत्रह अंक से अनुत्तीर्ण रहा, अगर एक सौ सत्रह अंक जोड़ देता तो किसके बराबर होता, चालीस परसेंट के बराबर होता। तो चालीस परसेंट का वैल्यू आ जाएगा कितना, चार सौ तिरासी प्लस में एक सौ सत्रह। तो जोड़ते हैं, सात तीन दस, शून्य एक, आठ एक नौ, एक दस, चार एक पाँच, एक छः, यानी छः सौ हो गया दोस्तों। छः सौ बराबर कितना है दोस्तों, चालीस परसेंट। तो हमें क्या निकालना है, न्यूनतम लड़कियों का निकालना है अंक। तो चालीस परसेंट बराबर छः सौ हो गया, हमें पैंतीस परसेंट निकालना है। तो कितना करेंगे दोस्तों, छः सौ बटा चालीस और गुना में पैंतीस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा, अंक आ जाएगा। कितना आएगा दोस्तों, तो पाँच चालीस, पाँच सौ पैंतीस, फिर आठ से कैंसिल आउट करेंगे, दो चौको आठ, तीन सौ, फिर चार से करेंगे, चार सौ अट्ठाईस, चार पाँच बीस, पचहत्तर गुने सात। तो इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा हमारा, पाँच सौ पैंतीस, पाँच तीन सात सौ उनचास, कितना आएगा दोस्तों, पाँच सौ पैंतीस, पाँच तीन हो गया, सात सौ उनचास, पचास, पाँच सौ पच्चीस आ रहा है दोस्तों। तो कौन सा ऑप्शन होगा हमारा, लड़कियों के लिए न्यूनतम कितना है हमारा, तो पैंतीस परसेंट है। तो ये जो जोड़ लेते हैं, सात तीन दस, शून्य एक, आठ एक नौ एक दस, चार एक पाँच छः सौ, छः सौ बराबर कितना हो गया, चालीस परसेंट हो गया। तो हमें निकालना है पैंतीस परसेंट निकालना है, तो छः सौ बटा चालीस गुने पैंतीस किए, ठीक है। तो कितना आ रहा है हमारा, पाँच सौ पच्चीस आ रहा है, यानी ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन समझ में आ गया हो कैसे सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट हमारा इस प्रकार है, किसी परीक्षा में ए तथा बी क्रमशः अधिकतम अंकों का साठ परसेंट तथा तीस परसेंट अंक प्राप्त करते हैं। इनके प्राप्तांकों का योग सात सौ तिरासी है। परीक्षा में पूर्णांक कितने थे ये हमें निकालना है। काफ़ी आसान है दोस्तों। तो एक परीक्षा में जो अधिकतम अंक कितने थे का साठ परसेंट तथा तीस परसेंट अंक प्राप्त करते हैं, ठीक है। परीक्षा का मान लीजिए कि अधिकतम अंक एक्स था, एक्स का साठ परसेंट और एक्स का तीस परसेंट, दोनों का सम दिया हुआ कितना, सात सौ तिरासी दिया हुआ है। तो दोस्तों एक्स का नब्बे परसेंट हो गया, तो एक्स का नब्बे परसेंट वो किसके बराबर है, सात सौ तिरासी के बराबर है, सेवन एट थ्री के बराबर। हमें एक्स के वैल्यू पता करना है, तो सॉल्व कर लीजिए, सात सौ तिरासी दो जीरो ऊपर चला गया बटा में नब्बे, सॉल्व करते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हुआ, नौ से नौ आठ बहत्तर, नौ नौ तिरसठ, यानी आठ सौ नब्बे आ रहा है दोस्तों। तो कितना आएगा दोस्तों, नौ नौ आठ बहत्तर, छः हो गया, फिर नौ सौ तिरसठ, सॉरी आठ सौ सत्तर आ रहा है। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। तो डायरेक्ट हम लोग कैसे कर सकते हैं दोस्तों, इतना थोड़ी नहीं लिखते हम लोग, डायरेक्ट एक्स का नब्बे परसेंट करते, साठ परसेंट है तीस परसेंट है, दोनों को जोड़ देते, तो एक्स का नब्बे परसेंट बाबा कितना है, सात सौ तिरासी, सॉल्व कर लेते तो हमारा कितना आंसर आता, आठ सौ सत्तर आंसर आता, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर एट समझ में आ गया हो कैसे सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोग करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा इस प्रकार है, किसी परीक्षा में पाँच परसेंट अभ्यर्थी अयोग्य घोषित हुए, तथा योग्य अभ्यर्थियों में से पचासी परसेंट परीक्षार्थी सामान्य वर्ग के थे। यदि चार हज़ार दो सौ पचहत्तर योग्य अभ्यर्थी अन्य वर्गों से हैं तो कुल कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया? ठीक है, यानी हंड्रेड परसेंट आपका निकालना है। तो पाँच परसेंट अभ्यर्थी अयोग्य घोषित हुए, यानी बचा कितना दोस्तों? Ninety five percent, ninety five percent बचा। उसके बाद बोल रहा है कि तथा योग्य अभ्यर्थियों में से पचासी परसेंट परीक्षार्थी सामान्य वर्ग के थे और इतना योग्य अभ्यर्थी में थे अन्य वर्ग से हैं, यानी पचासी परसेंट सामान्य थे तो पंद्रह परसेंट जो बचा वो कितना होगा दोस्तों? दूसरे वर्ग के होंगे। और टोटल संख्या कितना दिया? चार हज़ार दो सौ पचहत्तर। बस आपको ये सॉल्व करना है, हंड्रेड परसेंट निकालना है। तो एक्स का क्या निकालना है दोस्तों? पंचानवे परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट, उसका पंद्रह परसेंट बराबर कितना दिया गया? फोर टू सेवन फाइव। तो क्या होगा दोस्तों? Four two seven five, hundred hundred ऊपर चला गया और नाइन्टी फाइव नीचे और पंद्रह नीचे। अब काट दीजिए, आप सॉल्व कीजिए, पाँच तीन पंद्रह बीस, फिर तीन से कैंसिल आउट हुआ, तीन का तीन एक मतलब है, तीन चौको बारह, तीन कितना होगा दोस्तों? पाँच तीन पंद्रह हो गया, ठीक है। फिर पाँच अठी चालीस, फिर तीन से कैंसिल आउट होगा ना, तीन का तीन एक मतलब है, तीन चौको बारह, फिर तीन दूनी छः, तीन बजे पंद्रह। फिर दोस्तों उन्नीस से कैंसिल आउट होगा, उन्नीस पचे पंचानवे, उन्नीस पचे पंचानवे हो गया, उन्नीस सत्ते तैंतीस से, ठीक है, और फिर उन्नीस पचे पंचानवे पचहत्तर हो गया। फिर पाँच से कैंसिल आउट होगा दोस्तों, पाँच चौको बीस, यानी दोस्तों पचहत्तर इंटू चार सौ कर दीजिएगा तो आपका आंसर आएगा। तो पचहत्तर गुने चार सौ कीजिए तो कितना आएगा दोस्तों? पाँच चौको बीस, शून्य दो, सात चौको अट्ठाईस, तीस, यानी तीस हज़ार हमारा आंसर आ गया दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हुआ। क्या करना था देखिए, टोटल अभ्यर्थी कितना होता है? हंड्रेड परसेंट होता है, जिसमें से पाँच परसेंट अभ्यर्थी अयोग्य घोषित हुए, तो नाइन्टी फाइव परसेंट योग्य हैं, उसमें से पचासी परसेंट सामान्य वर्ग के हैं, यानी पंद्रह परसेंट क्या हैं दोस्तों? दूसरे वर्ग के हैं, और उसका वैल्यू दिया हुआ है चार दो सौ पचहत्तर। वही किए पंचानवे परसेंट गुने पंद्रह परसेंट का वैल्यू कितना है? चार हज़ार दो सौ पचहत्तर। और एक्स मान लेते हैं, एक्स टोटल हो गया तो एक्स का वैल्यू कितना आएगा ये हमें निकालना है। अगर एक्स नहीं मानेंगे तो हंड्रेड परसेंट निकाल लीजिए, तो कितना आ रहा है दोस्तों? तीस हज़ार हमारा आंसर आ रहा है, यानी आपका option number A right answer हुआ। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं, जो इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन हम लोग करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन इस प्रकार हमारा, एक परीक्षा में नौ सौ लड़कियां तथा ग्यारह सौ लड़के बैठे हैं, इनमें से चालीस परसेंट लड़कियां तथा पचास परसेंट लड़के उत्तीर्ण हुए, तो कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण रहे यानी फेल हो गए, यही निकालना है। ठीक है, नौ सौ लड़कियां हैं तो लिखिए नौ सौ लिखिए, चालीस परसेंट लड़कियाँ पास हो गई, यानी साठ परसेंट लड़कियाँ क्या हो गई दोस्तों, फेल हो गई। प्लस में ग्यारह सौ लड़के हैं जिसमें पंद्रह पचास परसेंट लड़के फेल हो गए, तो पचास परसेंट लड़के सॉरी पचास परसेंट लड़के पास हो गए, तो पचास परसेंट लड़के फेल हो जाएंगे। बटा क्या करना है दोस्तों, टोटल आपका संख्या लड़का और लड़की का ये लिख लीजिए, यानी कितना होगा नौ सौ प्लस ग्यारह सौ यानी दो हज़ार टोटल संख्या है। और गुना में क्या कीजिए दोस्तों, हंड्रेड कर लीजिए, percentage में आ जाएगा आपका, गुना में हंड्रेड। तो सॉल्व करते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हुआ, यानी कितना आया हमारा पाँच सौ चालीस, प्लस में दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हुआ, कितना हो गया पाँच सौ पचास। अब बट्टा में कितना है दो हज़ार है, तो दो हज़ार लिख लीजिए इंटू में हंड्रेड। सॉल्व करेंगे जीरो नौ और दस, एक हज़ार नब्बे आ गया, ठीक है। अब बट्टा में दो हज़ार था, और गुना में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हुआ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हुआ, तो दो पचे दस, दो चौको आठ, fifty four point five percent हमारा आंसर हो गया, यानी ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट आंसर है। तो दोस्तों ये था आज का प्रश्न। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आपको समझ में आया होगा, जो कि प्रतिशत पर संबंधित सवाल था दोस्तों। बहुत बार पूछा जाता है इस तरह का प्रश्न, और एग्जाम में दोस्तों हर सेशन हर एग्जाम में, चाहे किसी टाइप का एग्जाम हो, SSC हो, RAILWAY हो, बैंक हो, सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर सेशन पसंद आया हो, अच्छा लगा हो आपको, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं एक नए सेशन में एक नए टॉपिक कवर करते हुए। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।